मित्रों, Ram Ki Bagiya चैनल में आप सभी लोगों का स्वागत है। दोस्तों, आज हम एक बहुत ही खूबसूरत पौधे, उस पौधे का नाम है गंधराज। जैसा नाम है वैसा ही उसका काम है, यानी उसके काम के आधार पर ही उसका नामकरण किया गया है, लगता है सही है। गंधराज, जी हाँ, इसके फूलों में बहुत खूब, बहुत भीनी भीनी सी सुगंध होती है। और अगर आपके इसके, इस पौधे के चार पांच पौधे आपके गार्डन में हों तो आप देखेंगे कि ये पौधा बहुत ही अच्छी तरह से आपके गार्डन को महका देगा। दोस्तों, अगर आप ज़मीन पर लगा रहे हैं तब तो फिर बात ही कुछ और है, तब तो इसमें बहुत भर भर के फूल आते हैं और इसके फूल सामान्यतः सफ़ेद रंग के आते हैं। इसमें इसमें एक वैरायटी और भी आती है जो देसी वैरायटी कहते हैं और जिसमें केयरिंग बहुत कम है, लेकिन ये वैरायटी ज़रूर ही यानी गर्मी में खिलती है, परंतु इसको केवल सुबह की धूप पसंद है, यानी कि आप दो तीन घंटे से ज़्यादा की धूप मत दीजिए, चाहे सुबह दीजिए या शाम को दीजिए, तभी इस पौधे में अच्छी परफॉर्मेंस मिलेगी। अगर आप इसको ज़्यादा धूप में रखेंगे, तेज़ धूप में रखेंगे, तो ये पौधा ज़्यादा दिन नहीं चल पाएगा। दोस्तों, <clears throat> इसके धूप की बात अगर हमने कर ली इसमें, तो इसको आपको ऐसी जगह रखना है जहाँ पर सेकंड हाफ में शेड रहे या धूप ना आए या कम आए। अगर आप तीव्र दो बजे डेढ़ बजे वाली धूप इसको दिखाते रहेंगे तेज़ी से, तो ये पौधा अच्छी तरह परफॉर्मेंस नहीं देगा और धीरे धीरे इसकी पत्तियां जो हैं वो सूखने लगती हैं। दूसरा, मिट्टी कैसी होनी चाहिए। दूसरा, मिट्टी के बारे में आपसे चर्चा करते हैं तो मिट्टी सभी भी पौधों को पोरस चाहिए, सात साढ़े सात से ऊपर पीएच ना हो और साढ़े छः से नीचे पीएच ना हो। यानी जब मिट्टी बनाएं तो उसमें नीम की खली, गोबर का सड़ी खाद और मोरंग का प्रयोग करना ना भूलें। मोरंग या आप अगर धान की भूसी जो होती है उसका प्रयोग करेंगे। हालांकि मैं व्यक्तिगत रूप से कहूँ तो मुझे धान की भूसी, जो भी आइटम कच्चे हम डालेंगे वो सड़ेंगे और सड़ने के बाद थोड़ा फंगस ज़रूर वो करते हैं, क्योंकि सड़ने के लिए अलग प्रक्रिया है, को, कोई चीज़ सड़ाने के लिए एक महीना का समय लगता है। तो लेकिन फिर भी धान की भूसी कड़ी होती है और उसकी जगह हम तो मोरंग का ही प्रयोग करते हैं। पंद्रह परसेंट कम से कम मोरंग ज़रूर डालें, जिससे कि पानी आपकी गमले से बहुत आसानी से निकल जाए। ये है Ram Ki Bagiya चैनल। हम इसी प्रकार के इसमें आपको वीडियो बनाकर कोशिश करते हैं आपको एक एक पौधे के बारे में थोड़ी सी जानकारी उपलब्ध कराते रहें। सभी लोग जीवन में सीख रहे हैं, हम भी सीख रहे हैं। हालाँकि हम कम से कम तीस पैंतीस साल से गार्डनिंग कर रहे हैं, लेकिन समय और हर तरह के समय के साथ साथ चीज़ें बदलती जा रही हैं। उसी प्रकार से अगर इस पौधे में कोई रोग हो जाएगा तो फिर आपको पहले से उसका ट्रीटमेंट करना चाहिए। जहाँ तक मेरा अपना अनुभव है उस आधार पर मैं बताना चाहूँगा कि हम इसमें नीम ऑयल का स्प्रे लगातार करते रहते हैं। इसमें दो प्रकार के ज़्यादातर कीट आते हैं। पहला तो एक मिलीबग। मिलीबग अगर आएगी, वो किसी पौधे में भी आएगी तो वो जहाँ पर लगेगी फिर बहुत धीरे धीरे वो अपने एक्स वहाँ देगी और वो पूरे पूरी डाल को वो कैप्चर कर लेती है। फिर वो पौधे की ग्रोथ को पूर्णतया से स्टॉप कर देती है। इससे पहले कि मिलीबग आप पे आए, आप वो देखो, वो जब नए नए पत्ते निकलेंगे, नई कलियाँ निकलेंगे तो कीट पतंग तो आएंगे ही आएंगे। भाई सभी लोगों को हरा चारा या आसान या अच्छा अच्छा खाना पसंद होता है। उसे कीट पतंगों को भी पतले पत्ते, हरे ताज़े पत्ते खाने के शौकीन वो लोग होते हैं, तो इसलिए वहाँ पर ही अटैक उनका आता है। तो इसलिए आप नीम ऑयल का ज़रूर स्प्रे करें और लगातार करते रहें। अगर मान लीजिए लग भी जाती है तो आप प्रॉपरली उनको पानी से धो दें और उसके बाद नीम ऑयल में आप लिक्विड सोप मिला लें जिससे कि वो चिपक जाए, यानी जब आप स्प्रे करें और उसका स्प्रे करेंगे तो आप देखेंगे बहुत जल्दी आप इसे इजाद पा लेंगे। और नीम ऑयल ऐसा नहीं एक दिन छिड़क लिया उसके बाद आप ना छिड़कें, आपको लगातार दो तीन दिन या आप दो दो दिन के गैप के बाद आप छिड़कते रहिए। जब आपको बिल्कुल ना दिखाएं तब भी आप छिड़किए दो चार दिन, और अच्छी कंपनी का नीम ऑयल लीजिए और उसे छिड़किए तो आप देखेंगे आप मिलीबग पे बिल्कुल आसानी से विजय प्राप्त कर लेंगे। साथ साथ देखिए अब आपको दिखा दें, इसमें वायरस का अटैक भी होता है। देखिए पत्तियां धीरे से ये सिकुड़ सी रही हमारी, तो अब इसमें हम एक कीटनाशक है उसको डालेंगे, तो उसका भी प्रयोग कभी-कभी करना पड़ता है। तो आपका धूप हो गया, मिट्टी हो गई और एक कीटनाशक, और कोशिश करें इसको अपनी जगह पर जिससे ज़्यादा परिवर्तन न देख करें। परिवर्तन करने में क्या होता है कि पौधा थोड़ा सा अनकंफर्टेबल महसूस करता है और मतलब वो एक जगह पर सेट हो जाता है, इसलिए वो डिस्टर्ब नहीं रहता है, तो भी आपका पौधा अच्छा परफॉर्म करेगा। इसका जो फ्लावर होता है बहुत बढ़िया सफ़ेद कलर का आता है, बहुत ही अच्छा खुशबू उसमें बहुत बढ़िया रहती है। तो उसके अगर इसके चार पांच पौधे आप अपने गार्डन में डालेंगे तो आप देखेंगे आपके गार्डन में बहुत सारी खुशबू रहेगी। इस पौधे को डेलीगेट बहुत है। अगर आपने इसमें ज़रा से भी कोताही की, पानी ज़्यादा दे दिया तो ये पौधा नहीं सरवाइव कर पाता है। और बाकी आपको इसकी मिट्टी का ध्यान रखना है। जाड़ों में ज़रूर आपको इसमें देखना पड़ेगा, जब एक्सट्रीम जाड़ा आता है तब इसमें पानी करीब करीब ना के बराबर देना है। और सामान्यतः ये सभी पौधों पर लागू होता है, जिसमें कि पानी की अधिकता अगर ज़रा से भी हुई तो वो पौधे नहीं चल पाते। दोस्तों, Ram Ki Bagiya चैनल में इस प्रकार की इंफॉर्मेटिव वीडियो के लिए ज़रूर देखें, सब्सक्राइब करें, लाइक करें और शेयर करें। आपका ये महान कार्य हमें और आगे बढ़ाने में मदद करेगा। धन्यवाद दोस्तों, Ram Ki Bagiya चैनल की तरफ से आपको बहुत बहुत आभार। धन्यवाद।